जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 5 जुलाई को लगने जा रहा है साल का तीसरा चंद्र ग्रहण। भूल कर भी मत करना ये गलतियां, वरना जिंदगी भर पछताना पड़ेगा। साथ ही हम बात करेंगे कि इस चंद्र ग्रहण का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा और कौन सी राशियों के लिए यह चंद्र ग्रहण शुभ और किन राशियों के लिए यह चंद्र ग्रहण अशुभ फल देने वाला रहेगा। ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होंगी, इसलिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस साल का तीसरा चंद्र ग्रहण 5 जुलाई को लगने जा रहा है। आपको बता दें कि साल 2020 में कुल 6 ग्रहण लगेंगे। इसमें से 2 चंद्र ग्रहण 5 जनवरी और 5 जून को लग चुके हैं और एक सूर्य ग्रहण जो 21 जून को लगा था। अब 5 जुलाई को साल का तीसरा चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ये आषाढ़ी पूर्णिमा को दिन रविवार को लगेगा और इसी दिन गुरु पूर्णिमा का पर्व भी मनाया जाएगा। आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण दक्षिणी पश्चिमी Europe, Spain, Portugal, Italy, France, England, Ireland, Belgium, Germany, Holland, Africa, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर में दिखाई देगा, लेकिन यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। चलिए अब बात करते हैं इस चंद्र ग्रहण के समय की। तो आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 5 जुलाई की सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट पर शुरू हो जाएगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट पर होगी। कुल मिलाकर इस चंद्र ग्रहण की अवधि लगभग 2 घंटा 43 मिनट की रहेगी। आपको बता दें कि यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल माना नहीं जाएगा। आपको बता दें कि उपछाया चंद्र ग्रहण में चंद्रमा के आकार में कोई परिवर्तन नहीं आता है, बस इस दौरान चंद्रमा की कांति थोड़ी सी मलिन हो जाती है। आपको बता दें कि 5 जुलाई को लगने वाला चंद्र ग्रहण धनु राशि और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में लगने जा रहा है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव धनु राशि के जातकों पर पड़ेगा। इसलिए यह ग्रहण लगने पर धनु राशि वालों को विशेष सावधानी बरतनी होगी। चंद्र ग्रहण के कारण धनु राशि के जातकों को मानसिक तनाव, सेहत से जुड़ी समस्याएं तथा माता को कष्ट हो सकता है। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए ग्रहण खत्म होने के बाद गंगा जल से स्नान अवश्य करें और इसके बाद मंदिर जाकर भगवान शिव जी की आराधना करें और पूजा के बाद गरीबों को कुछ न कुछ दान अवश्य करें। इससे ग्रहण का बुरा असर आप पर नहीं पड़ेगा। और आपको बता दें कि 5 जुलाई को 5 ग्रह वक्री अवस्था में रहेंगे।
जिस कारण प्राकृतिक आपदाओं का भी सामना करना पड़ सकता है। जिस तरह से बीते तीस दिनों में तीन ग्रहणों का योग बना है, यह हर व्यक्ति और संपूर्ण विश्व के लिए अशुभ स्थिति का निर्माण हो रहा है। यह सभी राशि के जातकों पर इफेक्ट डालेगा। इसलिए शास्त्रों के अनुसार चंद्र ग्रहण के दौरान कुछ खास काम करने की मनाही होती है। तो आइए जानते हैं कि वह कौन से काम हैं जो आपको चंद्र ग्रहण के दौरान भूल कर भी नहीं करने चाहिए। आपको बता दें कि ग्रहण के दौरान पूजा को निषिद्ध माना गया है। इस दौरान आरती, पूजा पाठ करने की मनाही होती है। इस दौरान मूर्तियों का स्पर्श नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस समय प्रकृति सबसे ज़्यादा संवेदनशील स्थिति में होती है। यही कारण है कि इस दौरान पेड़ पौधे, फूल पत्तों को तोड़ना नहीं चाहिए और ग्रहण के समय कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि चंद्र ग्रहण के समय किए जाने वाले सारे शुभ कार्यों का उल्टा असर देखने को मिलता है। शास्त्रों के अनुसार चंद्र ग्रहण के दौरान नाखून काटना, बाल काटना, दाढ़ी बनाना अशुभ माना जाता है। इसके साथ ही चंद्र ग्रहण के दौरान खाना भी वर्जित होता है। लेकिन अगर आप कुछ खाना पीना चाहते हैं तो अपने खाने और पानी में तुलसी का पत्ता अवश्य डाल लें, फिर आप यही खाना और पानी का इस्तेमाल करें। और ग्रहण के बाद स्नान करने के बाद साफ और पवित्र कपड़े जरूर पहनने चाहिए। इसके बाद दान पुण्य का काम जरूर करना चाहिए। धार्मिक मान्यता के अनुसार ग्रहण के दौरान किसी गरीब या असहाय व्यक्ति का अपमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से शनिदेव नाराज हो जाते हैं। आपको बता दें कि ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को ग्रहण की छाया से दूर रहना चाहिए। मान्यता है कि ग्रहण की छाया गर्भ में पल रहे शिशु को नुकसान पहुंचा सकती है और ग्रहण के दौरान प्रेग्नेंट लेडीज को दूर्वा घास लेकर संतान गोपाल मंत्र का जाप करना चाहिए। और ऐसा माना जाता है कि ग्रहण के समय प्रेग्नेंट लेडीज को धातुओं से निर्मित चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए और ना ही उनको शरीर में धारण करना चाहिए। संभव हो तो ग्रहण खत्म होने के बाद गर्भवती महिलाओं को भी स्नान जरूर करना चाहिए। आपको बता दें कि ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को खाने में छौंक या तड़का भी नहीं लगाना चाहिए। खाने को जितना साधारण रख सकें उतना बेहतर होगा। आपको बता दें कि ग्रहण के समय पति पत्नी को शारीरिक संबंध भी नहीं बनाने चाहिए। ऐसा करने से आपके घर की सुख शांति खराब हो जाती है। यदि आपकी कुंडली में दोष हो तो ग्रहण के समय बाहर नहीं निकलना चाहिए, खासकर जिनकी कुंडली में राहु केतु का प्रभाव ज़्यादा हो। इसके अलावा ग्रहण के समय तेल मालिश भी नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से त्वचा संबंधी रोगों का सामना करना पड़ता है।
आपको बता दें कि ग्रहण के समय तुलसी के पत्तों का विशेष महत्व होता है। इस समय तुलसी के पत्तों को तोड़ना अशुभ माना जाता है। किसी भी चीज़ में डालने के लिए आप तुलसी के पत्तों को पहले ही तोड़कर रख लें। और ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को सब्जी काटने, कपड़े सिलने या किसी भी तरह के नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल करने की मनाही होती है। और ग्रहण के समय मांस, मछली आदि का सेवन भी नहीं करना चाहिए। ग्रहण की अवधि में ये सब चीज़ें नहीं खानी चाहिए। सिगरेट और शराब जैसे नशीले पदार्थों का सेवन भी वर्जित होता है। और चंद्र ग्रहण के समय आपको किसी भी तरह का मनोरंजन नहीं करना चाहिए। कुछ लोग टाइम पास करने के लिए जुआ या ताश वगैरह खेलते हैं, जो बहुत ही गलत होता है। आपको बता दें कि ग्रहण के समय किसी दूसरे का दिया हुआ खाना भी नहीं खाना चाहिए, वरना आपके 12 वर्षों का पुण्य नष्ट हो जाता है। और एक बात का ध्यान रखें कि ग्रहण के दौरान बाहर का खाना खाने से भी बचना चाहिए। साथ ही ग्रहण के समय सोना भी नहीं चाहिए। लेकिन गर्भवती महिलाओं, बूढ़े, बच्चों और रोगी व्यक्ति पर यह नियम लागू नहीं होता है। ग्रहण के समय लड़ाई झगड़ा भी नहीं करना चाहिए। ग्रहण काल में झूठ, कपट या बुरे विचारों से परहेज करना चाहिए। ग्रहण काल में मन व बुद्धि पर पड़ने वाले कुप्रभाव से बचने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा जाप और ध्यान आदि करें। आपको बता दें कि ग्रहण की अवधि में दान पुण्य करने का बहुत ज़्यादा महत्व है। ऐसा करने से न केवल आपकी समस्याएं कम होंगी, बल्कि आपको शुभ और लाभ की भी प्राप्ति होगी। चलिए अब बात करते हैं कि यह चंद्र ग्रहण किन राशियों के लिए शुभ और किन राशियों के लिए सामान्य तथा किस राशि वालों के लिए कष्टकारी रहने वाला है। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। आपको बता दें कि मेष राशि वालों के लिए यह चंद्र ग्रहण बेहद शुभ रहने वाला है। आपको इस दौरान खूब सफलता मिलेगी, धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। इस राशि के लोगों के लिए यह चंद्र ग्रहण विशेष लाभ देने वाला साबित होगा। यह चंद्र ग्रहण किसी भी मामले में आपके लिए हानिकारक नहीं है, बल्कि सभी मामले में यह फायदा ही फायदा देगा। आपको ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना फायदेमंद रहेगा और साथ ही ग्रहण समाप्त होने के बाद गेहूं, आटा, गुड़, मसूर की दाल, लाल वस्त्र, दवाई आदि का दान करें। वृषभ राशि, यह ग्रहण आपके लिए धन का भाव लेकर आया है। इस दौरान आप कर्ज लेने से बचें। साथ ही आप अपनी वाणी पर कंट्रोल रखें, अन्यथा आपकी दुश्मनी बढ़ सकती है। किसी भी वजह से मानसिक तनाव रह सकता है, इसलिए आप चंद्र ग्रहण के दौरान श्री सूक्त का पाठ करें और साथ ही अन्न का दान करें। आप चावल, गेहूं या आटा, दाल आदि का दान करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए यह समय बेहद अच्छा रहने वाला है।
इस राशि वालों की तो जिंदगी ही संवर जाएगी। आपको सच्चा प्यार मिलेगा। किसी यात्रा से आपको बेहद लाभ मिलेगा। आपके रुके हुए कार्य भी पूरे होंगे। साथ ही आने वाले समय में आपका हर सपना पूरा होगा। आपके लिए राधा कृष्ण की आराधना करना बेहद शुभ रहेगा। इसके साथ ही आप गाय को हरा चारा खिलाएं, सब्जी और हरी मूंग की दाल, हरे कपड़े, हरे रंग का मास्क या सैनिटाइजर आदि का दान करें। कर्क राशि, संपत्ति के मामले में आपको कुछ हानि हो सकती है। इस दौरान रुपयों का लेन देन ना करें। इस समय आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी। आपको चंद्र ग्रहण के समय शिव जी के मंत्रों का जाप करना चाहिए और ग्रहण समाप्त होने के बाद आपको दूध, दही, पानी की बोतल, सफेद वस्त्रों का दान करना लाभकारी रहेगा। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के लिए यह चंद्र ग्रहण शुभ संकेत लेकर आया है। इस राशि के जातक भी माला माल होने वाले हैं। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, साथ ही धन आगमन के नए रास्ते भी खुलेंगे और अगर आपके ऊपर कोई कर्जा है तो वह भी जल्द आप चुका देंगे। आपको बिजनेस में भी लाभ मिलेगा और नौकरी पेशा वाले लोगों को भी तरक्की के मौके मिलेंगे। आपको चंद्र ग्रहण के समय सूर्य के मंत्रों का जाप करना चाहिए। आप ओम ग्रहणी सूर्याय नमः का जाप करें और चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद तांबे का बर्तन, आटा, सोना, गुड़, आम, सेब तथा हलवा का दान करें। इससे आपको फायदा मिलेगा। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए यह ग्रहण लाभकारी रहने वाला है। आपको इसके सुखद परिणाम भी मिलेंगे। आपके मान सम्मान में भी वृद्धि होगी। अगर आप कोई निवेश करने की सोच रहे हैं तो आने वाला समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। आपको लंबी यात्रा से लाभ मिलेगा। साथ ही संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। कन्या राशि वालों को सरस्वती माता के मंत्रों का जाप करना चाहिए और साथ ही ग्रहण समाप्त होने के बाद हरी सब्जी, हरा चारा, भोजन, जल, इलायची तथा शरबत आदि का दान करें। तुला राशि, तुला राशि वालों को अपनी वाणी पे कंट्रोल करना होगा तथा किसी से वाद विवाद करने से बचें और लड़ाई झगड़ा ना करें, वरना इस दौरान आपको किसी नुकसान का भी सामना करना पड़ सकता है। आपको लक्ष्मी माता के मंत्रों का जाप करना चाहिए। साथ ही आपको सफ़ेद चीज़ों का दान करना चाहिए। दूध, दही, शक्कर, मोती, सफ़ेद कपड़ा तथा धन का दान करें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए इस चंद्र ग्रहण में विशेष लाभ देखने को मिल रहा है। आपको ऐश्वर्य और धन दौलत में भी वृद्धि होगी और बिना मेहनत के भी आपको अधिक लाभ मिलेगा। आपको कहीं से गुप्त धन की प्राप्ति भी हो सकती है और यहाँ पर आपके पराक्रम का लाभ उठाते हुए सितारे आपको खासा लाभ दे रहे हैं। आपकी प्रोफेशनल लाइफ इस वक्त बेहतर होती नजर आ रही है।
कुल मिलाकर साल का यह चंद्र ग्रहण आपको लाभ ही लाभ देगा। आपको इस समय महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए। धनु राशि, आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण धनु राशि में ही घटित होने जा रहा है, अतः आपको अनावश्यक उलझने व शारीरिक कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। इस समय आप कहीं भी अपना पैसा ना फंसाएं और किसी नए व्यवसाय के बारे में भी ना सोचें। इस समय कोई भी डिसीजन सोच समझ कर लें और साथ ही आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा। आपको एक लोटे जल में हल्दी मिलाकर सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। मकर राशि, यह चंद्र ग्रहण काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है, जो कि आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करेगा और आपको अचानक धन का लाभ भी होगा। अगर इस वक्त आप रियल एस्टेट में निवेश करना चाहते हैं तो आपको लाभ की उम्मीद है। कुछ सावधानियां आपको जरूर रखनी होंगी। आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा और किसी को अपशब्द ना कहें, वरना किसी बड़े नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। आप शिवलिंग पर रोज जल अर्पित करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातक भी मालामाल होने वाले हैं। आपके धन दौलत में वृद्धि होगी। नए बिजनेस की शुरुआत करने वाले लोगों को तरक्की मिलेगी। आपके हर सपने पूरे होंगे। साथ ही आपको जीवन में मान सम्मान की भी प्राप्ति होगी। इसके अलावा अचानक धन लाभ का योग भी बन रहा है। रोजी रोजगार के नए अवसर भी प्राप्त होंगे। आपकी मेहनत रंग लाएगी। अगर आपके परिवार में कोई परेशानी चल रही है तो वह भी दूर होगी। कुल मिलाकर यह चंद्र ग्रहण आपके लिए खुशियां लेकर आया है। आपको चंद्र ग्रहण के समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। मीन राशि, मीन राशि वालों के लिए यह चंद्र ग्रहण अनुकूल रहेगा। मान सम्मान में वृद्धि होगी, धन वैभव की भी प्राप्ति होगी तथा नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। आपके सुखों में भी वृद्धि हो सकती है। बस आपको अपने घर के बड़े लोगों का ध्यान रखना होगा। आपको भगवान विष्णु जी के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना चाहिए। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।